क्या सोच रही हो साबियाँ? अब मैं यहाँ नहीं रह सकती एक बल के लिए भी नहीं रह सकती कहां जाओगी? बाहर जाके क्या मुद दिखाओगी लोगों को? बबलू से तुम्हारा निकाह तूट चुका है तलाग दिया है उसने तुम्हे निकाह तूट चुका है हमारे साथ? अब क्या होगा? एक रास्ता है तुम चाहो तो बबलू से तुम्हारा दुबारा निकाह हो सकता है कैसे? हमारे मजभब में एक रिवाज है हलाला उसके जरीए तुम बबलू से दुबारा निकाह कर सकती हो हलाला क्या होता है जब कोई तलाक शुदा औरत किसी गयर मर्द से निकाह करे उससे जस्मानी तालुकात बनाएं और फिर तलाक ले उसके बाद वो अपने पहले शोहर से निकाह कर सकती है तुम अपने अब्बू से हलाला कर लो अम्मी आपी क्या बोल रहे है अब्बू से वो हमारे पिता है और आप कह रहे हैं कि हम उनके से सोजाएं हाँ तो उसमें बुराई क्या है हलाला ही तो करना है और वैसे भी ये हमारे मजहब का रिवास है ये अगर ये आपके मजहब का रिवास है अगर ये आपके मजहब का रिवास है ना तो ऐसे रिवास पे तो है सब्या अराम साधी तेरी इतनी मजाल मेरे मोपर दुखती है हमारे मजहब को गाली देती है याद रख मेरी अपो के साथ तेरा हलाला होगा अरे असर तू तो क्या तेरी मा भी करेगी